प्रिय किसान भाइयों, नमस्कार। आज हम सतना जिले के अमरपाटन तहसील के गांव मौहट में आए हुए हैं। यहाँ हम अपने किसान भाई के यहाँ गेहूं के बीज में बीज उपचारक Rexil Easy का उपयोग करवा रहे हैं। गेहूं के बीज में बीज उपचारक उतना ही जरूरी है जितना एक नवजात शिशु को बचपन में रोगों के प्रति टीका लगवाया जाता है। गेहूं की फसल में कई प्रकार के जमीन व बीज जनित फफूंदियों द्वारा होने वाली बीमारियां लग जाती हैं, जिसके कारण उगाव और स्वस्थ पौधों की संख्या में कमी आ जाती है। फलस्वरूप उत्पादन कम हो जाता है। Rexil Easy एक प्रभावशाली बीज उपचारक दवा है। यह बीमारियों को नियंत्रित करता है। गेहूं के बीज में Rexil Easy का डोज एक किलोग्राम गेहूं के बीज में जीरो दशमलव तीन तीन मिलीलीटर Rexil Easy साथ में दस मिलीलीटर पानी लेना चाहिए। Rexil Easy की बहुत ही कम मात्रा असरकारक होती है, इसलिए यह किफ़ायती है। Rexil Easy की सुरक्षा, पैदावार और गुणवत्ता में इजाफा करती है। Rexil Easy बीजों के आवरण और दानों के भीतर तक असर दिखाता है। इस तरह संपूर्ण सुरक्षा बीज की होती है। Rexil Easy नन्हे, कोमल, अंकुरित होते बीजों के लिए भी पूरी तरह से सुरक्षित। Rexil Easy से उपचारित बीज की अंकुरण क्षमता उच्च होती है। साथ ही यह तनाव के प्रति भी बीजों को लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। Rexil Easy से उपचारित गेहूं के पौधे में कंडवा बीमारी का प्रकोप नहीं देखने को मिलता है। Rexil Easy का प्रयोग सिर्फ वहीं होता है जहां उसकी ज़रूरत होती है, यानी सिर्फ बीजों पर, और वो भी अत्यंत कम मात्रा में, अतः पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचता है। बीजों पर अच्छी तरह चिपकने के कारण बीज उपचार के दौरान धूल नहीं उड़ती है। यह बीजों पर अच्छी तरह फैल जाता है और बीमारी का उत्तम नियंत्रण करता है। रेक्सिल बायर क्रॉप साइंस की विशेष फार्मूलेशन तकनीक द्वारा बनाई गई आधुनिक बीज उपचार का फार्मूलेशन है। इसलिए किसान भाई Rexil Easy का बीज उपचार गेहूं के बीज में जरूर करें, चाहे वो घर का बीज बोएं या बाजार का लाएं, दोनों में Rexil Easy से बीज उपचार करना अत्यंत आवश्यक है। धन्यवाद।